आज मैं बनाऊंगी एक बहुत ही क्विक चाट रेसिपी इसे आलू चाट कहते हैं घर में चाट की बच्ची हुई चीजों से इस रेसिपी को ट्राइ करें बहुत टेस्टी बनता है तो इस आलू चाट को बनाने के लिए यहां पर मैंने आलू उबालकर रख लिये हैं जिन्ह अब इस आलू में डालू की करीब तीन से चार बड़े चमच पूदीने की चटनी पूदीने की चटनी की रेसिपी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए लिंक पर देख सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लें इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है आलू के इ साथ ही डालूँगी आधा टेबल स्पून आमचूर पाउडर और नमक स्वाद अनुसार इनको भी अच्छे से मिक्स कर लें तो हमारा आलू का मिक्स्चर यहां पर तयार हो गया है आलू चाट बनाने के लिए आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें पानी पूरी का बच्चा हुआ पानी भी डाल सकते हैं जिससे कि यह मिक्स्चर थोड़ा और सॉफ्ट हो जाएगा यह ऑप्शनल है अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं तो इसे डाल कर अच्छे से मिक्स कर लें तो हमारा आलू का मिक्स्चर यहां तैयार हो गया है तो चलिए अब चाट बनाना शुरू करते हैं चाट बनाने के लिए इस आलू का थोड़ा सा मिक्स्चर एक बाउल में इस तरह से डाल कर उसे अच्छे से फैला लें यहां आप देख सकते हैं कि मैंने आलू को इस बोल में अच्छे से फैला लिया है अब इसके उपर मैं चट्णी डालूगी तो यहां पर मैंने तीनाव चट्णी लिए हुई है सबसे पहले मैं हरी चट्णी डालूगी अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें चटनी डाले हरी चटनी के बाद लाल चटनी और फिर आखिर में इमली की चटनी इस पर डालने ये इसी वक्त दिखने में कितना टेंप्टिंग लग रहा है इसके उपर में डालूँगी बारी कटा हुआ ठमाटर तो ये सारी चीजें आपको जितनी क्वांटिटी में पसंद है उसे साब से आप डालें फिर बारी कटा हुआ अप्याज फिर इस पर मैं डालूँगी इस तरह से ये मसाला डाल मसाला डाल के बाद नाइलाउन सेव यहां पर मेरे पास है पानी पूरी की बची हुई पूरी जो की पहले से तूटी हुई होती है हम पानी पूरी में उसे नहीं यूज करते हैं तो इसे इस तरह से क्रश कर ले आलू चाट के उपर थोड़ा सा चाट मसाला इस तरह से छड़क ले फिर नीबू का रस बहुत ज़्यादा नहीं तीन चार मून और फिर इसके उपर मैं डालूँगी पानी पूरी की जो पूरी हमने क्रश करके रखी थी उसे आखिर में बारी कटे हुए धनिया पता से सजा कर इसे सर्व करें चोटी मोटी पाटी के लिए आप इसे बना सकते हैं बहुत ही जल्दी तयार हो जाती है यह रेसिपी तो आलू चाठ हमारा यहां पर तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करिए इस तरह के और बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज के लिए बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको आगे आने वाले सारे वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा